प्रहत अहम मुद्यॵार बोलना चाहता हूं अध्यक्ष mothers a यह देश यह से इस देश में KIRBY फोड़ के इस देश्ट के अंदर हजारों सालों से गंगा जम्नी चल रही है तोड़ के अध्यक्स मोद है अर्णाब गोशामी जैसे सरकार के तलवे चातने वाले जो सरकार के समय भुड़ने टेकर कुटे की तरह से जंद सिक्कों पर भिखने वाले ऐसे जम्नी श्लों मैं कहना चाहता हूँ हमारे विरोधी दल नेता फंडवी साथ बैठे है मैं इसे पुछना चाहता हूँ कि आप बताईए कि अर्नब गोस्वामी जैसे यह जनरलिस्टों ने तब इस देश के अंदर तब्लीगे जमात के उपर सबरदस्ती तब्लीगे जमात को करोना बहने वाला कहा और कई दिनों तर महीरों तर यह लोग तब्लीगी जमात को करोना बहने वाले कर करके इस देशकंदर हिदू मसलमालों को बाटने की कोशिश किया और उसके बाद कोट ने कह दिया कि तबलीगी जमात को बली का बगरा बनाया गया तबलीगी जमात ऐसा कोई काम नहीं किया कि आप लोग आप इतने लोग बैटे हो आपको शरम नहीं आती आप बोलने को नहीं दिखायोते तबलीगी जमात वो जमात है जो इस देश के अंदर इंसानियत सिखाती है और ये कोट ने कह दिया कोट ने कोट ने कह दिया है कि तबलीगी जमाद को भली का भगरा बनाया गया मैं मांग करता हूँ और अब गोसामी जैसे लोगों को उस कुर्सी से उठा कर फैक दिया जाए और इसकी जगाद जेल में होना चाहिए उसकी हिम्बत क्या है कि हमारे मुक्मंतिरी को इस तरह से बात करता है जैसे कोई गुंड़ा मवाली बात करता हो मैं हाक बंक का सपोर्ट करने खड़ा हूँ और डियोदन करता हूँ कि इसको अपर जल से जल करवाई किया जाए ये एक कंगना राउत है कंगना रनाउत और इसने का कह दिया कि मैंने फिल्म लाइन में इस्लामिक वर्चस को खतम कर दिया बेशरम कहीं कि इस्लामिक बात करती है तू इस्लाम के बारे में बात कर रहे हो फिल्म लाइन से इस्लाम के क्या ले जाना है अगर तुम कहती ही खान प्रादर तो मैं कुछ नहीं बोलता तुम ने इस्लामिक वर्चस की बात किया है मैं मांग करता हूँ गिर्मंत्री से ऐसे लोगों को महारास्टा की सरजमिन पर रहने का कोई हक नहीं है करवाई कीजिए उसको पर हमारे मुक्रमंत्री के बारे में हमारे महारास्टा के बारे में यह खरत बाते करते हैं वो लोग जो रोजी रोटी यहां कमाते हैं वो लोग इस तवा की बात करेंगे हमारे जैसे लोग कभी उसे परदाश नहीं कर सकते मैं बांग करता हूँ कि यह अरनव गोस्वामी पर कंगना रनाउट पर और ऐसे तमाम लोगों पर कारवाई होना चाहिए बहुत बहुत धन्नवा सर